दोस्तों आज के कहानी हैं डिलिवरी के समय बहु के हिच्च में आराम कब होता दोस्तों कहानी सरू करने से पहले अगर आपने हमारे सैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हैं तो सबस्क्राइब कर लीजिए ताकि आपके पास पाउसे हर नया वीडियो सहरा सब कुस व्यत कर देता हैं निकी बहुतों आज भी मुझे कुस नहीं बताएगी क्यों सही कह रही हो न दादी सास के कमरे में रात को पाने का जग रखने आई निकीता के सहरे के उकड़े भाव देखकर दादी सास ने कहा ऐसा कुस नहीं है दादी जी आप तो उनकी सास हैं आप से बहतर उनको कौन समझता होगा कहकर निकीता कमरे से सली गई अपने कमरे में जाकर कमर सीधी करने को लेटी ही थी कि याद आया कल सास ने सोले बटूरे बनाने कहा हैं और वो सने बिगुना भूल गई थी किसी तरह बेमन से वो उठी और रसोई की और जाने लगी अरे अब रात को क्या काम याद आ गया सलो सोजाओ कब दिन से रात हो जाता तुम्हें पता भी नहीं सलता ऐसे अवस्ता में थोड़ा आराम कर लिया करो पता नहीं किसी को तुमारी हालत दिखाई क्यों नहीं देती हैं बिस्तर पर लेटे लेटे पती मयंक ने कहा वो सने बिगुने थे भूल गई बस वो काम निप्टा कर आती हों कहकर वो रस्वी की और सल दी एक काम कह दो जो एक बार में महारानी जी को याद रह जाए अरे काम ही क्या होता है घर का रस्वी ही तो संभालना है बाके काम के लिए नौकर साकर तो हैं ही अब ये काबूली सने भी न जाने कहां रखी हैं मिल ही नहीं रही बुन बुनाते वो रस्वी में निकिता की सांस काबूली सने खोज रही थी आप क्या कर रही हैं मा कुछ साये था क्या कहते वोए निकीता सने निकाल कर पानी में बिगो दी यही काम जो तुम भूल गई थी करने आई थी कभी तो एक बार में कर लिया करो जब तक स्यार बार ना बोलो काम नहीं होता सास ने कहा और रसोई से सली गई निकीता अपना सा मुहू लेकर कमरे में आई तो मयंक ने कहा अरे क्या हुआ सहरा ऐसा क्यों बना हुआ फिर मा ने कुछ कहा ये मा भीना जाने कभ समझेगी ना सास को समझी ना बहु को समझ रही पता नहीं पापा कैसे सब कुछ बरदास्त करते रहते देखना जिस दिन पानी सेर के उपर हुआ तो घर में दो हिचे ना हो जाए मयंक ने गुसे में कहा आप भीना बैकार में मा को कोस रहे हैं किसी किसी की आदत होती हैं जब तक काम पूरा ना हो जाए वो पिसे पढ़ जाते सलिये अब सो जाए कहकर निकिता सोने की कोसिस करने लगी निकिता का पांसवा महीना सल रहा था प्रेगनेंची में कोई दिकत नहीं थी तो सारे काम कर लेती थी पर जब भी आराम करने का सोस कर कमरे में लेटने आए सासुमा सारे काम खतम करके जाने बोलती थोड़ी मदद करती पर उनकी आदत थी सब कुस उनके हाथ में थमाई जाए मसलन पाने का गिलास भी खुद से नहीं ले सकती थी जब तक निकिता उनके हाथ में गिलास न थमा दे वो प्यासे बैठी रह जाएगी एक दिन निकिता रसुई में काम कर रही थी उसकी दादी सास के पास ससुमा बैठ कर बात कर रही थी उनके पिने का पानी खतम हो गया सास निकिता को आवाज देकर बोली पानी दे जाओ निकिता आटा गुंत रही थी उसे आने में देर होने लगी तो सास जोर जोर से बोलने लगी पानी लाने में इतनी देर कर रही हैं इतने में किसी के जान सली जाए पर ये सुन नहीं सकती निकिता जलदी से हाथ दोकर पानी लेकर आई जलदी जलदी कमरे में पहुंस कर जग मेज पर रख कर जाने लगी तो न जाने कैसे पैर पास रख के इस्टूल से टकराया और वो कमर के बाल गिर गई दादी सास और सासुमा दोनों मिलकर निकिता को सहारा देकर उठाई और सासुमा बोली देख कर सलना साये ना कौन सा एक्स्प्रेस ट्रेन पर भागने की जलदी थी वो माजी घैस पर सबजी सडा रकी थी आप जलदी आने बोली तो मैं जलदी जलदी आ गई इस हालत में जलदी जलदी नहीं हो पाता मा मैं कौसिस तो करती हूँ पर आप जैसा सहती वो मुझ से नहीं हो पा रहा कहा कर रुवांची हो निकिता वहां से सली गई देखा बहु आज निकी बहु को कुस नहीं हुआ पर तुम्हारे इस आदत की वज़ से उसे कुस हो गया तो तुम खुद को महाप कर पाओगी मैं तो पहले भी तुमको समझाया करती थी हर वक्त सरपट भागते भागते काम मत करो पर तुम तो मुझे भी सुप करा देती थी आज इसे कुस परिसानी हुई तो मैं मयंक से कुस ना सिपाऊंगी तेरी इन आदतों से वो भी परिसान रहता हैं पर मा हो ना बोल नहीं पाता दादी सास ने सास को समझाया सास को सहरा उतर गया था अगर आज निकिता को कुस हो जाता तो दूसरे दिन से निकिता को सास ने कहा निकिता बहु तुम ठीक तो हो ना कहीं दर्द तो नहीं हो रहा बहु अब से तुम जितना काम कर सको करो फिर आराम कर लिया करना आज से बाग बाग के काम करने की जरूरत नहीं हैं बेटा मेरी आदत हैं जो भी काम करने हैं वो खतम करके सैन पड़ता वही मैं जब ससुराल आई तो सास को कहती जल्दी खालो नहालो सब परिसान होते पर आदत थी जो जाती नहीं पर कल मुझे लगा अगर इस जल्द बाजी के सक्र में कुस हो जाता तो खुद को महप नहीं कर पाती सास की बात सुन कर निकीता के सहरे पर अच्रिये के भाव आ गए निकीता सास की बात सुन खुसी से दादी सास के कमरे में गई तो दादी सास ने कहा आज तो निकी बहु का सहरा देख कर लग रहा हैं सास ने बड़ा प्यार दुलार किया हैं क्यों निकी बहु देख आज जूट मत बोलना सहरा सब को सुव्यत कर देता हैं और तेरे सहरे पर ये खुसी बड़े दिनों बाद आई हैं आप सच में ग्रेट हो दादी मेरे सहरे से पकड़ लेती हो कब खुस हो तो कब दुखी हाँ दादी आज मैंने कहा बाग बाग कर काम नहीं करना आराम भी कर लेना सहरे पर मासुम और बॉली सी मुस्कान लिये निकीता ने कहा और दादी सास के गले लग गई कुस लोगों की आदत होती हैं जो काम करना वो खतम करके ही दम लेते ऐसे में वो दूसरों से भी यही उमीद करते पर सब का काम करने का तरीका एक जैसा नहीं होता ऐसे मैं थोड़ा मन मुटाव परिवार में होने लगता वक्त पर संबल जाए तो इस्तती बिगडने से बस जाती